आप सभी का स्वागत है AISP Education में। UP Scholarship में इस वक्त सभी के स्टेटस चेक होने लगे हैं, चाहे आप यूजी में हो, पीजी में हो, फ्रेशर में आपने फॉर्म अप्लाई किया था, रिन्यूअल में फॉर्म अप्लाई किया था, आपने जिस भी कैटेगरी से फॉर्म अप्लाई किया था तो सभी के स्टेटस चेक होने लगे। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि 12 फरवरी से लेकर 15 फरवरी तक के लिए जो करेक्शन पोर्टल है वो ओपन किया गया। इसके साथ ही करेक्शन करने के बाद आपको दोबारा से अपने कॉलेज में हार्ड कॉपी जमा करना होता है, जो कि आपको 17 फरवरी तक करना होगा। तो यहाँ पे जो सारे डेट है वो बता दिए गए हैं। यहाँ पे बात करने वाले हैं कि जो अभी आपके स्टेटस चेक हो रहे हैं, इसमें खास तौर पे दो तीन जो कि स्टेटस सभी छात्र छात्राओं को काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा तो आपके enrolment number, roll number, marks not match with university upload data, ये वाला स्टेटस काफ़ी ज़्यादा छात्र छात्राओं के स्टेटस में देखने को मिल रहा है, जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा छात्र छात्राएं परेशान हो रहे हैं कि आखिर इसमें किस तरीके से करेक्शन करना है। इसके बाद से यहाँ पे ये वाला भी स्टेटस है जहाँ पे आपके 75% से कम अटेंडेंस जो आपके कॉलेज की तरफ से अपलोड कर दिया गया, या फिर आपके जो इंस्टीट्यूट है वो रजिस्टर यहाँ पे नहीं दिखा रहा है एनपीसीआई पोर्टल को लेके, ये भी वाला स्टेटस देखने को मिल रहा है। तो इस तरह की बात करेंगे। सबसे पहले तो आपके इन्वायरमेंट नंबर, रोल नंबर वाले को ही लेकर बात कर लेते हैं। यहाँ पे अगर आपके स्टेटस में इस तरीके से देखने को मिल रहा है तो फिर आपको करेक्शन करना होगा। और करेक्शन करने के लिए जैसे ही आप अपने आवेदन पत्र को संशोधित करे पे क्लिक करेंगे, उसके बाद से आपके सामने ये वाला पेज देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आपने जो भी यहाँ पे डिटेल दिया है, गत वर्ष का परीक्षा फल है जो आपके किस सिस्टम में आपके पेपर लिए गए हैं, सेमेस्टर में है, वार्षिक में है, या फिर आपके जो प्राप्तांक हैं, पूर्णांक हैं, जो आपके प्रतिशत हैं, इसके साथ ही आपके काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन हुआ है, जो आपके काउंसलिंग के नंबर हैं, या फिर खास तौर पे यहाँ पे जो आपके वर्तमान पाठ्यक्रम का विश्वविद्यालय या फिर बोर्ड में पंजीयन क्रमांक, ये जो होता है ये आपके ही इन्वायरमेंट नंबर होते हैं। और यहाँ पे इन्वायरमेंट नंबर सभी को देना कंपलसरी होता है। जितने भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट होते हैं तो उनके पास फिलहाल अभी आपके इन्वायरमेंट नंबर नहीं होते हैं जब तक कि आपके फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम ना हो जाए। लेकिन जैसे ही आपके एग्जाम हो जाते हैं उसके बाद से आपके पास इन्वायरमेंट नंबर जनरेट कर दिया जाता है। चाहे आपके कोर्स 3 साल के हो, 4 साल के हो, 2 साल के हो, जितने भी साल के आपके कोर्सेज हो, एक बार आपका इन्वायरमेंट नंबर जनरेट कर दिया जाता है और वो आपके हर सेमेस्टर हर ईयर में सेम होता है। तो यहाँ पे सभी को इन्वायरमेंट नंबर देना होता है, जितने भी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं, फोर्थ ईयर के स्टूडेंट हैं, तो आप जिस भी कोर्स में हैं तो आपको यहाँ पे इन्वायरमेंट नंबर देना होता है। बाकी जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट होते हैं तो कॉलेज के द्वारा एक नंबर दे दिया जाता है, वो आप यहाँ पे फिलअप कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को यहाँ पे इन्वायरमेंट नंबर देना होता है। तो अगर आपने अभी तक इसमें इन्वायरमेंट नंबर नहीं दिया तो आपको इन्वायरमेंट नंबर देना है। और खासतौर पे ये गलती जितने भी रिन्यूअल के स्टूडेंट हैं वो कर देते हैं कि क्योंकि आप फ्रेशर में तो इसमें कोई भी अपने कॉलेज की तरफ से जो नंबर दिया जाता है उसे फिलअप करते हैं। लेकिन अब आपके एक बार जब एग्जाम हो चुके हैं तो जाहिर सी बात है कि आपका इन्वायरमेंट नंबर जनरेट हो चुका है। तो जब आप फॉर्म को रिन्यूअल करते हैं तो ये गलती कर देते हैं और इसमें आप लोग अपने इन्वायरमेंट नंबर में जो इन्वायरमेंट नंबर है उसे संशोधित नहीं करते और वही वाला इन्वायरमेंट नंबर रहने देते हैं, जिसकी वजह से आपको समस्या होता है और यहाँ पे आपको इन्वायरमेंट नंबर देना होता है। तो जिनके भी फॉर्म में इन्वायरमेंट नंबर को लेकर यहाँ पे कहा जा रहा है तो आपको इसमें संशोधन कर देना। बाकी आपके अगर मार्क्स को लेकर कोई भी मिसमैच है या फिर अगर आपके रोल नंबर को लेकर मिसमैच है तो करेक्शन आप लोग कर लीजिए, अभी टाइम दिया गया है, जल्द से जल्द करेक्शन कर लीजिए, फिर अपने फाइनल सबमिट पेज को ले जाकर अपने कॉलेज में जमा कर दीजिए। तो यहाँ पे इस तरीके की जो करेक्शन है वो आपको कर लेना, जो बातें हैं वो हमने आपको बताने की पूरी तरीके से कोशिश की। बाकी यहाँ पे अगर बात किया जाए, अगर आपके कॉलेज के द्वारा अगर आपके 75% के कम जो अटेंडेंस है वो अगर भेज दिया गया तो फिर आप इसमें कुछ भी नहीं कर सकते, अब आपकी scholarship नहीं आएगा। क्योंकि यहाँ पे कह भी दिया गया था कि अगर आपके स्कूल से 75 परसेंट से कम की हाजिरी दी गई तो फिर आपकी छात्रवृत्ति भी नहीं दी जाएगी, जो कि आप नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवन, ट्वेल्थ, यूजी, पीजी जिस भी कोर्स में है, अगर आपके अटेंडेंस 75 परसेंट से कम है तो फिर आपको छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी। तो इसके बाद से यहाँ पे ये वाला भी स्टेटस देखने को मिल रहा है, जहाँ पे अभी आपके फॉर्म को डिस्ट्रिक्ट से वेरीफाइड नहीं किया गया और यहाँ पे करंट स्टेटस में लिखा गया है कि whether institute register on NPCI portal और नॉट. तो यहाँ पे अगर आपके जो इंस्टीट्यूट है अगर वो एनपीसीआई पोर्टल पर रजिस्टर नहीं है तो इसको लेके यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपके अभी जो जिस भी आप कॉलेज इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं वो एनपीसीआई पोर्टल पे अभी फिलहाल रजिस्टर है या नहीं, इसको लेके आपको अपने कॉलेज में बात करना है। और ये जो स्टेटस है इसके साथ एक एप्लीकेशन लिख के आप अपने कॉलेज में दे दीजिए। ये काम आपके कॉलेज के द्वारा किया जाएगा, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना होगा। इसके बाद से आगे यहाँ पे अगर आपके ये वाले स्टेटस देखने को मिल रहा है जहाँ पे लिखा है कि status is not promoted और fail with university upload data, तो ये वाला भी जो बात है वो आपको अपने कॉलेज से कर लेना है। इसमें कहा जा रहा है कि आपको या तो प्रमोट नहीं किया गया या फिर आप फेल हो गए हैं जो यूनिवर्सिटी अपलोड डाटा किया गया, तो इसलिए आपको अपने कॉलेज में बात कर लेना है, इसको लेकर एप्लीकेशन देना है। इस बाकी जो यहाँ पे करेक्शन है वो आपके कॉलेज के द्वारा भी किया जाएगा। तो अगर इस तरीके की कोई भी समस्या है तो आप लोग इसमें करेक्शन कर लीजिए। खासतौर पर जो आपके एनवायरमेंट नंबर, रोल नंबर को लेकर काफ़ी ज़्यादा समस्या है, तो जैसा हमने आपको कहा आप लोग बिल्कुल वैसे कर लीजिए। बाकी जो भी अपडेट होगा हमेशा आपको टाइम टू टाइम चैनल पे।